कोरोना वायरस के मामलों में लगातार कमी को देखते हुए कई राज्यों ने अब लॉकडाउन में ढील देना शुरू कर दिया है। दिल्ली, यूपी, मध्य प्रदेश, हरियाणा आदि राज्यों में कोरोना के मामलों में काफ़ी तेज़ी से कमी आई है। वहीं जिन राज्यों में कोरोना के मामले जिस इलाके में कम हो रहे हैं, वहां भी लॉकडाउन की सख्ती कम करने की बात कही जा रही है। कोरोना के मामले बढ़ने के बाद विभिन्न राज्यों में लगाए गए लॉकडाउन के बाद अब अनलॉक की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इन राज्यों में आज से पाबंदियों में ढील दी जा रही है। वहीं कुछ राज्यों में मामले कम नहीं होने से अभी भी लॉकडाउन लागू है। आइए जानते हैं कि किन राज्यों में आज से कोरोना कर्फ्यू या फिर लॉकडाउन में ढील दी जा रही है और इस दौरान क्या खुला रहेगा और क्या बंद रहेगा। राजधानी दिल्ली में अनलॉक करने की प्रक्रिया 31 मई से ही शुरू हो गई है। लॉकडाउन की पाबंदियों में ढील दिए जाने के बाद कारखाना मालिकों ने छह सप्ताह के बाद अपने प्रतिष्ठानों को खोला। इनमें से कई कारखाने श्रमिकों और कच्चे माल की कमी से जूझ रहे हैं। छह सप्ताह के लॉकडाउन के बाद दिल्ली सरकार ने चरणबद्ध अनलॉक प्रक्रिया के तहत सोमवार से शहर में औद्योगिक इकाइयों और निर्माण कार्यों को अनुमति दी है। हालांकि कच्चे माल की आपूर्ति करने के लिए अभी बाजारों का खुलना बाकी है। अनलॉक प्रक्रिया के बीच मध्य प्रदेश सरकार ने आज से सरकारी कार्यालय शत प्रतिशत अधिकारियों और 50 प्रतिशत कर्मचारियों के साथ संचालित करने का आदेश दिया है। शासन द्वारा जारी निर्देशों के अनुसार 1 जून से सभी शासकीय कार्यालयों में शत प्रतिशत अधिकारी उपस्थित रहेंगे। अति आवश्यक सेवाएं देने वाले कार्यालयों को छोड़कर शेष कार्यालय शत प्रतिशत अधिकारियों व 50 प्रतिशत कर्मचारियों के साथ संचालित किए जाएंगे। अति आवश्यक सेवाओं में कलेक्ट्रेट, पुलिस, आपदा प्रबंधन, फायर, स्वास्थ्य एवं चिकित्सा शिक्षा, जेल, राजस्व, पेयजल आपूर्ति, नगरीय प्रशासन, ग्रामीण विकास, विद्युत परिवहन और कोषालय को सम्मिलित किया गया है। वहीं उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में लागू कोरोना कर्फ्यू में सुबह 7 बजे से शाम 7 बजे तक ढील दी है, जबकि शनिवार और रविवार को साप्ताहिक बंदी रहेगी। हालांकि इसमें 600 से अधिक सक्रिय मामले वाले जिलों को ये सुविधा नहीं मिलेगी। आदेश में कहा गया है कि रात्रिकालीन कर्फ्यू शाम 7 बजे से सुबह 7 बजे तक लागू रहेगा। इस दौरान सभी को कोरोना के नियमों का पालन करना अनिवार्य होगा। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू-कश्मीर में भी अनलॉक की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। प्रशासन ने बताया कि कोरोना कर्फ्यू केवल रात्रि और सप्ताह के अंत में लागू रहेगा। हालांकि प्रदेश के सभी शैक्षिक संस्थान 15 जून तक बंद रहेंगे, जबकि सिनेमाघर, multiplex, club, gym, massage centre और भुगतान आधारित पार्क अगले आदेश तक बंद रखने का निर्देश दिया गया है। महाराष्ट्र की उद्धव सरकार ने राज्य में 1 जून से लेकर 15 दिन के लिए लॉकडाउन बढ़ा दिया है। वहीं गोवा सरकार ने भी मौजूद कर्फ्यू को 7 जून तक बढ़ाने का फैसला लिया है। कोरोना को रोकने के लिए हरियाणा में लॉकडाउन को 7 जून तक बढ़ाया गया है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि भले ही राज्य में कोरोना की स्थिति में सुधार हुआ हो, लेकिन ये फैसला किया गया है कि राज्य में कुछ और रियायतों के साथ लॉकडाउन 7 जून सुबह 5 बजे तक बढ़ाया जाए। जिन दुकानों को पूर्व में सम विषम आधार पर सुबह 7 बजे से दोपहर 12 बजे तक खोलने की अनुमति दी गई थी, वे अब सुबह 9 बजे से दोपहर 3 बजे तक खुल सकेंगी। ओडिशा सरकार ने राज्य में लागू लॉकडाउन को 17 जून तक बढ़ाने की घोषणा की है। पिछले लॉकडाउन के सभी प्रतिबंधों और छूटों को तीसरे चरण में भी लागू किया जाएगा। वहीं बिहार के सीएम नीतीश कुमार ने राज्य में लॉकडाउन 8 जून तक बढ़ा दिया है। इस दौरान कुछ छूट भी दी गई है। बिहार में 25 प्रतिशत उपस्थिति के साथ सरकारी कार्यालय खुलेंगे, लेकिन निजी कार्यालय बंद रहेंगे। बिहार में 2 जून से दुकानें एक दिन छोड़कर एक दिन खुलेंगी। आवश्यक सेवाओं को छोड़ अन्य वाहनों के परिचालनों पर रोक जारी रहेगी। नियम के उल्लंघन करने पर गाड़ियों पर जुर्माना लगाया जाएगा। कर्नाटक में लॉकडाउन चरणबद्ध तरीके से खोला जाएगा। राजस्व मंत्री आर अशोक ने कहा कि बेंगलुरु में प्रतिदिन 1000 से कम मामले आने पर अनलॉक पर विचार किया जा सकता है। मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा को चरणबद्ध तरीके से एक के बाद एक सेक्टर खोलने के बारे में अपनी राय बता दी है। हालांकि उन्होंने साफ किया कि अगर संक्रमण के मामले कम नहीं होते हैं तो लॉकडाउन जारी रहेगा। वहीं राजस्थान सरकार ने 2 जून से संशोधित लॉकडाउन लागू करने का फैसला किया है, जिसमें व्यावसायिक गतिविधियों को सीमित छूट दी गई है। राज्य के सभी सरकारी कार्यालय 25 प्रतिशत कार्मिकों की उपस्थिति के साथ प्रातः साढ़े नौ बजे से शाम 4 बजे तक खुलेंगे। 7 जून से सरकारी कार्यालय 50 प्रतिशत क्षमता के साथ खोले जाएंगे। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, देखते रहिए Janpravad. नमस्कार।